Welcome back to Rasila Ki Rasoi. Rasila Ki Rasoi में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए बना के लाई हूँ एक चटपटी और ट्रेडिशनल डिश pok ka chivda। मैंने डेढ़ कप जितना पोक लिया है। पोक को हम खेत में जब फसल खड़ी रहती है उसी टाइम पे कच्चा गेहूं को भून के बनाया जाता है। इस पोक को मैंने दो घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। अगर आप भिगोना नहीं चाहते हो और फटाफट बनाना चाहते हो तो कुकर में चार विसल तक अच्छे से बॉईल कर लो। भिगोने के बाद देखिए कितना अच्छे से सॉफ्ट हो गया है इसका दाना। तो आप भिगो के भी बना सकते हो। इस भिगोए हुए पोक में प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा रहती है, तो हमारे स्किन के सेल्स के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। तो इसे कभी-कभी भोजन में शामिल करके खाना चाहिए। इस भिगोए हुए पोक से हम पानी को अलग कर देंगे। एक छन्नी की मदद से छन्नी के अंदर डाल के पोक को छान लेंगे। अगर आप इसे बॉईल करना चाहते हो तो दो विसल तक आप बॉईल कर लीजिए ताकि एकदम दाना सॉफ्ट हो जाए। अभी इसको तड़का लगा के चटपटा चिवड़ा बनाएंगे। गैस के ऊपर एक पैन रख दिया है, उसमें डालेंगे तीन टेबलस्पून ऑयल। ऑयल अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हो। ऑयल में हल्का हल्का धुआं उठे तक हम गरम करेंगे। अब इसमें डाल देंगे कटा हुआ लहसुन। लहसुन को मैंने छोटे छोटे पीस में काट लिया है। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी कम ज़्यादा ले सकते हो लहसुन की। लहसुन हल्का हल्का लाल हो जाए तब तक हम भुनेंगे। उसके बाद उसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा। उसके बाद हम डालेंगे करी पत्ता। अब इसमें डालेंगे हरी मिर्च कटी हुई। मैंने तीन मिर्ची को छोटे छोटे पीस में काट के पीसेस बना लिए थे। अब चम्मच की मदद से अच्छे से इसको भुनेंगे। अब इसमें डालेंगे भिगोया हुआ पोक और अच्छे से मिक्स करेंगे। चम्मच को चलाते हुए ऑयल में हम पोक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे मसाला। मसाला में मैंने एक चम्मच लिया है रेड चिली पाउडर, क्योंकि इसमें हरी मिर्च का उपयोग किया है। अब डालेंगे हल्दी पाउडर थोड़ा सा। अब इसमें मिलाएंगे नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें डालेंगे नींबू का जूस। उसके लिए मैंने दो नींबू को काट के लिया है, तो अभी इसका जूस हम इसमें डाल देंगे। वे इस गेहूं को आपको ग्रोसरी स्टोर में, डीमार्ट में या कोई मॉल में ज़रूर मिल जाएगा, तो आप इस डिश को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चिवड़ा आप एक बार बनाओगे तो बार-बार बना के खाने का मन करेगा।
अब ये मसाला को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे धनिया जीरा पाउडर। उसमें मैं दो चम्मच जितना डाल रही हूँ, क्योंकि धनिया जीरा पाउडर से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब ये सारा मसाला को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे आधा ग्लास जितना पानी, क्योंकि मैंने पहले पोक को बॉईल नहीं किया है, इसीलिए इसमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी, ताकि वो गेहूं का दाना अच्छे से पक जाए। अब इसे हम ढक्कन लगा के कवर कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए स्लो आंच पे अच्छे से पकने देंगे। स्लो आंच पे पकते हुए दो तीन मिनट हो चुके हैं तो बीच में हम एक बार चम्मच को अच्छे से घुमा लेंगे और वापस उसको कवर करके दो मिनट पकने देंगे। तो आप भी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपकी ये डिश कैसी बनी है। अभी दो मिनट हो चुका है तो इसका कवर हटा देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये चिवड़ा अच्छे से पक के रेडी हो चुका है तो गैस को कर देंगे हम बंद और इसे हम नीचे उतार लेंगे और सर्विंग बाउल में हम सर्व करेंगे। मेरे हंड्रेड वीडियो कंप्लीट हो रहा है तो आप यूँ ही प्यार बनाइए रखिए और मेरे चैनल को देखते रहिए। और मेरे वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरी चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में।